हेलो दोस्तों, जय हिंद। मैं आशा करता हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और आप सभी ने अपना सीईटी का स्कोर देख लिया होगा, तो उसी बारे में हम थोड़ी सी चर्चा करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले मैं अपने मार्क्स दिखाना चाहूँगा आप लोगों को। उसके बाद देखिए, काफ़ी बच्चों का क्या हुआ है कि क्वालिफाइड भी, उनका भी प्रोविजनली क्वालिफाइड शो कर रहा है और देखिए मेरा भी क्वालिफाइड प्रोविजनल कर रहा है। तो इस केस में आपको क्या करना है, देखिए सबसे ज़्यादा सटीक चीज़ें मिलेंगी क्योंकि वही बंदा सबसे अच्छा बता सकता है जो उस Exam को या जो उस फेज से निकला हुआ हो। तो इस वीडियो में हम सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। उसके साथ साथ देखिए आपकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ, उसके लिए हमने अपना एक सर्वे फॉर्म निकाला है। वो सर्वे फॉर्म आप लोगों को फिल करना है, उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर देंगे और उसके बाद हम बताएंगे कि आपको आगे क्या करना है और कितने बच्चे हैं जो उस पॉइंट तक हैं। देखिए आपके HSSC ने या आप कह लीजिए एनटीए ने आपके रैंकिंग नहीं दी है कि कौन से कौन बच्चा कौन सी रैंक पे है। तो उससे क्या होगा कि अब जैसे आप लोगों को पता है कि इंटू फोर जितनी वैकेंसी है उसके हिसाब से बुलाए जाएंगे, लेकिन अब ये नहीं पता कि कितने बच्चे हमसे ऊपर हैं, हमें तैयारी करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। एक रफ एस्टिमेट तो यही है कि जिसके जर्नल में यूआर कैटेगरी में जिसके भी बासठ से ऊपर ऊपर हैं वो अपना आराम से तैयारी स्टार्ट कर सकता है, कहीं ना कहीं उनका पेपर जो होगा मेंस पेपर वो कहीं ना कहीं लिखेंगे। तो एक तो ये चीज़ हो गई। लेकिन देखिए क्या है, ये तो, ये यूआर का बता दिया, उसके नीचे नीचे और सारी कैटेगरीज हो जाएंगी। ईडब्ल्यूएस जो है वो थोड़ा सा ऊपर होगा मेरे हिसाब से, हर बारी जैसा होता आ रहा है मेरे हिसाब से ये चौंसठ तक जा सकता है ईडब्ल्यूएस, एक बार आप देख लीजिएगा। तो देखिए उसी के रिगार्डिंग पहले देखिए मैं अपने मार्क्स दिखाऊंगा, उसके बाद आगे क्या करना है जिनको भी ये क्वालिफाइड प्रोविजनल दिखाया हुआ है। पंद्रह दिन का आपके पास टाइम है, अगर नहीं हुआ तो आपका जो कैंडिडेचर है, जो आपका रिजल्ट है वो विड्रॉ भी कर सकते हैं, वापस भी ले सकते हैं। और आप चाहे कितने ही नंबर हो आपके, आप जो मेंस पेपर है वो भी नहीं दे सकते। तो, तो चलिए सबसे पहले मार्क्स देखते हैं। हाँ तो भाई देखो ये मेरा स्कोर कार्ड है, अ, जैसे कि आप देख सकते हो स्क्रीन पे। अ, ये देखिए, ये मेरे जो टोटल स्कोर है इन फिगर्स ये हैं बयासी पॉइंट तीन तीन, eighty two point three three seven six मेरे मार्क्स हैं। और ये देखिए यहाँ पे भी मेरा देखिए क्या शो किया हुआ है, क्वालिफाइड प्रोविजनल। इसका मतलब क्या है कि जो मेरा, जैसे मैंने फाइव मार्क्स लिए हुए हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो provisional marks awarded under socio economic, तो ये मेरे को पाँच नंबर मिले हुए हैं। तो ये मेरे को वेरीफाई करवाने हैं और शायद ये मिलेंगे भी नहीं अब। तो जो मेरा स्कोर हो जाएगा वो माइनस करके आपका जितने भी आपके मार्क्स होंगे। आप यहाँ पे देख सकते हो, जस्ट अ सेकेंड, ये आप देख सकते हो जो मेरा 95 में से जो मार्क्स हैं, Normalised Marks हैं, वो हैं सेवेंटी सेवन पॉइंट थ्री थ्री। और उसके बाद ये सारी चीज़ों के बारे में दिखाया हुआ है यहाँ पे, ये सारी इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस हैं। इसमें क्या है कि वही सारी चीज़ें बताई हुई हैं कि आपको कैसे करना है, क्या करना है। तो देखिए इस केस में अब आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए, देखिए इस केस में देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है कि पंद्रह दिन के अंदर अंदर आपको HSSC ऑफिस जाना है, या एक दो दिन देखिए, एक दो दिन वेट करके देख लीजिए, चाहे कुछ कोई ना कोई और नोटिफिकेशन आ जाए उनकी तरफ से और क्लियरिटी आ जाए, लेकिन उन्होंने अपना जो रिजल्ट है उसी में शो किया होगा कि पंद्रह दिन में आपको HSSC ऑफिस जाना है। उसमें क्या होगा, आपको देखिए अपना फैमिली आईडी ले जाइए, आधार कार्ड, जितने भी डॉक्यूमेंट है वो सारे ले जाइए। वहाँ पे जाके आपको सिर्फ एक एप्लीकेशन लिखनी है। जैसे आपको पाँच नंबर जो सोशो इकोनॉमिक मिले हुए हैं, तो उस अगर आपको वो नहीं चाहिए, नहीं चाहिए मतलब अगर आपकी फैमिली की इनकम एक लाख अस्सी हज़ार से ज़्यादा है, मतलब आप अगर बीपीएल में नहीं आते हो तो आपको वो मिलने के काफ़ी कम चांसेस हैं, क्योंकि एक अस्सी जो है आपकी वो बीपीएल के लिए होती है। तो आप ये देख लीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए, अब देखिए, अब एक्सपेक्टेड कट ऑफ की अगर मैं बात करूँ, जो कि मैंने आपको सबसे पहले बताई थी, लेकिन देखिए पॉइंट is कि ये तो हो गया एक रफ अंदाजा कि इतना इतना हो सकता है, लेकिन अभी हमने सर्वे फॉर्म निकाला है, आपको वो सर्वे फॉर्म फिल करना है, एक मिनट भी नहीं लगेगा आपको। मैं एक बार ही जस्ट आपको दिखा देता हूँ। हाँ तो भाई देखो, ये है हमारा Haryana CET expected survey form निकाला है कि इससे क्या हो जाएगा कि आपकी रैंक पता चल जाएगी, जितने भी हमारे पास बच्चे आएंगे हम उस हिसाब से आपको रैंक बताएंगे, और जो टॉप स्कोरर हैं, सबसे ज़्यादा नंबर किसके हैं, वो सब चीज़ें हम आपको बताएंगे। देखिए फॉर्म कैसे फिल करना आपको, स्टार्टिंग में ये आपका जैसे जो लिंक होगा वो हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में पिन कर देंगे। वहाँ पे आपको जाके क्या करना है, यहाँ पे देखिए ये शॉर्ट आंसर है, मेरा नेट नहीं चला हुआ शायद, एक सेकंड रुकिए। तो यहाँ देखिए आपको कैसे फिल करना है, सबसे पहले नाम, देखिए आप अपना नाम बताना चाहो अच्छी बात है, नहीं तो आप ए बी सी डी कुछ भी डाल सकते हो। उसके बाद आपकी जो भी कैटेगरी है, फॉर एग्जांपल मैं ले लेता हूँ यू आर कैटेगरी, आपका किस दिन पेपर था, पाँच नंबर पहली शिफ्ट, दूसरी शिफ्ट, छः नंबर पहली शिफ्ट, दूसरी शिफ्ट। तो जैसे मेरा था वो पाँच नंबर दूसरी शिफ्ट था। उसके बाद your normalisation marks means after normalisation आपके कितने हैं, जैसे मैंने अभी आपको क्या दिखाया, मेरे जो नॉर्मलाइजेशन मार्क्स थे वो थे आपके eighty two point three three, eighty three point three seven. उसके बाद your marks increase after normalisation, देखिए मेरे को क्या लगता है पर्सनली कि जो नॉर्मलाइजेशन के मार्क्स बढ़े हैं, एटलीस्ट मेरी शिफ्ट में एक से दो नंबर बढ़ा है हमारा, आप वन या टू ऐसे डाल सकते हो, एक या दो नंबर बढ़े हैं। उसके बाद आपका फीडबैक जो भी, लाइक जैसे कि you are doing good work, कुछ भी आप डाल सकते हो, जो भी आपका फीडबैक है। आप जो आपकी कट ऑफ है उसके रिगार्डिंग भी बता सकते हो कि मेरे हिसाब से इतनी कट ऑफ होनी चाहिए। तो ये आपका सर्वे फॉर्म है, ये आप फिल कीजिएगा और पूरी ईमानदारी से फिल कीजिएगा, जिससे जो हम कट ऑफ लेकर आए हैं, देखिए जल्दी ही हम कट ऑफ लेके आएंगे, क्योंकि देखिए रैंक नहीं निकाली है, काफ़ी बच्चों में काफ़ी अब र्यूमर्स हैं कितने पे जाएगा कितने पे नहीं जाएगा, तो उसके लिए एक छोटी सी हमारी एक पहल है। देखते हैं आप लोग कितना सपोर्ट करते हो। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, till then all the best and God bless you all. और देखिए जस्ट अ सेकेंड, आपको यहाँ से सबमिट करना, बस आपका सर्वे फॉर्म फिल हो गया, कंप्लीट हो गया, आपको ऐसे करना है। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, और उम्मीद करूंगा आप तो सभी लोग सर्वे फॉर्म को अच्छे से फिल करेंगे और पूरी ईमानदारी से फिल करेंगे। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, till then all the best, God bless you all.
भाई एक और चीज़, जिनको भी हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है, जितने भी सारे अपडेट्स होंगे वो हम उसी पर डालेंगे। तो हमारा जो टेलीग्राम चैनल है वो आप देख सकते हो, mission C E T slash S S C दो हज़ार तेईस के नाम से है। यहाँ पे देखिए रिजल्ट था जो 10 जनवरी को हमने ये भी डाला था तभी के तभी, और ये अभी हमने एक यहाँ पे भी एक सर्वे फॉर्म निकाला हुआ है। तो आप इस चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा ये चैनल। तो और जो भी अपडेट होगी वो सब हम इसी चैनल पर अपडेट करते रहेंगे आप लोगों को। जैसे जो भी आपके अब पंचकुला जाना है तो वहाँ पे क्या करना है, कैसे करना है, वो सारी चीज़ें जैसे ही हमारा कोई बंदा जाएगा तो हम अपडेट कर देंगे उसके लिए। तो चलिए मिलते हैं।